कई बार अयोध्या मामले को लेकर आंदोलन हुए हैं, हिंसा भड़की है, लेकिन इसके पीछे कई दिग्गज नेताओं का जो योगदान रहा है उसे कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। जैसे कि 9 नवंबर को अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला सुनाया, तब इसी संदर्भ में उस समय भाजपा के जो अध्यक्ष थे मुरलीमनोहर जोशी, उनसे Arth Parkash के संवाददाता नरेश वत्स ने उनके आवास पर खुलकर बातचीत की। देखिए उन्होंने अपनी पुरानी यादों को कैसे ताज़ा किया।
ये हसीन चेहरे मेरे तस्बीह के दाने हैं, निगाहें फेर लेता हूँ इबादत हो जाती है। राम जन्मभूमि के मुद्दे को जोर शोर से उठाने वाले तत्कालीन bjp अध्यक्ष मुरलीमनोहर जोशी जी मेरे साथ हैं। जो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट का ये जो आज वर्डिक्ट आया है, पूरा देश आपके उस योगदान को याद कर रहा है।
देखिए, उस आंदोलन के पीछे तो बहुत शक्तियाँ थीं। मैं तो एक जिसको कहिए संदर्भ के कारण से उसमें पार्टी का अध्यक्ष था, इसलिए जो पार्टी के निर्देश थे उनका अनुपालन करते रहा मैं। लेकिन इसमें तो बहुत लोगों ने योगदान किया, वास्तव में उन्हीं का स्मरण होना चाहिए। अशोक सिंघल जी थे, संतों में थे अपने महंत अवैद्यनाथ जी थे, ये स्वामी सत्यमित्रानंद जी थे, स्वामी वामदेव जी थे, ऐसे अनेक लोग थे। फिर डालमिया जी थे, बहुत से लोग भिन्न पार्टियों के भी थे जो इसमें एक इसको राष्ट्रीय रूप के कारण से आगे बढ़ रहे थे। तो ऐसे उन तमाम लोगों के लिए जो, जो इसके लिए उस समय आग्रही थे और लगे हुए थे, वो सब वास्तव में इस सफलता के एक तरह से प्रतीक हैं, उनको ही सफलता का श्रेय मिलना चाहिए। एक आदमी होता है कहीं आगे तो वो उस, उस नाते से मैं ज़रूर था, लेकिन ये तो हज़ारों लाखों लोगों ने ये काम किया था, उसमें योगदान किया था। तो उस योगदान <clears throat> को भी स्मरण करते हैं। मगर फैसले का सबसे बड़ा लाभ ये है कि एक विवाद अब शांत होना चाहिए। बहुत दिनों से चल रहा था और इसमें <clears throat> देश की शक्ति जितनी एकजुट होनी चाहिए थी उसमें बाधा पड़ रहा था। अब ये एक देश को एक दिशा इसने दी है, अब आप आगे बढ़िए, पीछे का प्रकरण समाप्त, आगे आगे आगे।
आपने जब bjp के अध्यक्ष थे तब ये सपना देखा था, 20 साल अपने भविष्य की एक दृष्टि दी थी जिस पर आज सुप्रीम कोर्ट ने मोहर लगाई है। आगे क्या भविष्य देख रहे हैं? ये देश हिंदू, मुसलमान और सभी मजहब को एक तरह से देखता है। मुरलीमनोहर जोशी जी का अब क्या संकल्प है?
हम तो अपने संगठन के कार्यकर्ता हैं, जो संगठन के संकल्प हैं हम तो उन्हीं के साथ हैं। <clears throat> लेकिन हमारा तो तब भी दृष्टिकोण यही था कि इस देश में जब तक एक अस्मिता के प्रति सब लोग मिल कर के उस अस्मिता को लेकर आगे नहीं बढ़ेंगे, तब तक छोटे मोटे विवाद तो बने ही रहेंगे, लेकिन कभी कभी वो बड़े भी बन जाते हैं। बड़े विवाद नहीं होने चाहिए। हम सब <laughs> एक भारत की संतान है, एक भारत माता की संतान है, और यहाँ जो कुछ है वो सबका साझा है। ये भाव हमेशा रहना चाहिए। और भारत माता की एक संतान के नाते हमारा एक परिवार है, भारत एक देश है, भारत एक जन है, भारत एक राष्ट्र है। तो ये <laughs> संदेश लेकर हमें आगे बढ़ना है। यही हम लोगों का हमेशा से स्वप्न रहा कि एक महान राष्ट्र के रूप में भारत को आगे बढ़ाया जाए और एक संगठित समाज के रूप में हम आगे बढ़ें, एक शक्ति के रूप में आगे आएँ। ये फैसला हमें उस तरफ आगे बढ़ने के लिए मार्ग प्रशस्त करता है।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।